BiharShikshakBharti 2024 फेज थ्री का संपूर्ण विज्ञापन जारी हो चुका है। आवेदन करने के साथ साथ कौन कौन आवेदन कर सकता है, अब क्या क्या बदलाव हुए हैं, सिलेबस में क्या परिवर्तन हुआ है, या अपेयरिंग को मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा NIOS deled को लेकर। तो पहले मैं कुछ विशेष बात पर आपको बल दे दूं कि NIOS deled वैलिड नहीं है, अपेयरिंग अभ्यर्थी भी इस भर्ती परीक्षा में आवेदन नहीं कर पाएंगे। माने जो पहले से सीटेट या स्टेट पास अभ्यर्थी हैं वही इस भर्ती परीक्षा में आवेदन कर पाएंगे। अभी सीटेट का आंसर किया चुका है, लेकिन अंतिम तिथि आते आते संभावना यह है कि बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा में आवेदन करने के लिए सीटेट का भी परिणाम आ चुका रहेगा। फिलहाल हमारी शुभकामनाएं आप सभी के लिए और उम्मीद भी यही है कि ऐसा ही हो। बाकी एक से लेकर पांच तक पद की संख्या कितनी है, छह से लेकर आठ तक, नौ दस ग्यारह बारह पद की संख्या भी क्लियर नहीं है, लेकिन आने वाले कुछ घंटों में यह भी स्थिति साफ हो जाएगी कि कहां कहां किन किन जगह किन किन पदों पर कितने कितने पदों पर भर्ती होने जा रही है। इसमें बिहार के अलावा पहले की भांति अदर राज्य के अभ्यर्थी भी आवेदन कर पाएंगे। साथ ही साथ इस पूरे विज्ञापन पे हर उस बिंदु पर चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम एक से लेकर पांच तक, छह से लेकर आठ तक, नौ दस ग्यारह बारह, जिसमें सबसे ज्यादा उलझन का विषय होता है बीएड और डीएलएड और बीटीसी को लेकर। तो फिर से मैं एक बार स्पष्ट कर दूं, जो बीएड के अभ्यर्थी हैं वो छह से लेकर आठ तक, नौ दस ग्यारह बारह तीन परीक्षा में सम्मिलित हो सकते हैं। वहीं बीटीसी और डीएलएड के अभ्यर्थी एक से लेकर पांच तक और छह से लेकर आठ तक। एक से लेकर पांच तक वाले परीक्षा में केवल बीटीसी और डीएलएड के अभ्यर्थी सम्मिलित होंगे, जिन्हें सीटेट या बीटेट पास होना अनिवार्य है। फिर से वही है कि महिलाओं के अदर स्टेट महिलाओं के लिए भी यहाँ से फिर वही बयासी प्लस दिख रहा है। वैसे देखते हैं अंत में क्या होता है। दूसरी बात यह है कि जूनियर का मतलब छह से लेकर आठ तक शिक्षक भर्ती परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए चाहे बीटीसी, डीएलएड या बीएड के अभ्यर्थी हो, उन्हें जूनियर का टेट पास होना अनिवार्य है। जिस स्ट्रीम से उसी स्ट्रीम से पास होना अनिवार्य है। फिर विषय को कैसे रखना है, कैसे विषय का चयन करना है, इस वीडियो सेशन में इस पूरे विज्ञापन में हम लोग देखेंगे। इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। क्या क्या डॉक्यूमेंट लगने वाले हैं, क्या क्या आपके दस्तावेज लगने वाले हैं, उस पर भी हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे। इस वीडियो को पूरा देखिएगा, जहां भी समझ में नए प्रश्न पूछेगा। पूरे विज्ञापन के बाद हम इसके छोटे छोटे हिस्से का भी हम वीडियो बनाकर आप तक उपलब्ध करा देंगे, ताकि आपके जो सवाल, आपके जो प्रश्न है, सब यहाँ पर क्लियर हो जाए। वीडियो को शेयर करके और इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। यहाँ पर मैं मुख्य मुख्य जो बात है उसी बात पर मैं इस वीडियो लेक्चर में चर्चा करूंगा। यहाँ पर देखिए, ये नेहरू पथ बेली रोड पटना, जहां पर हम देख पा रहे हैं कि विज्ञापन संख्या बाईस दो हजार चौबीस शिक्षा विभाग अनुसूचित शिक्षा विभाग अनुसूचित जनजाति जनजाति कल्याण विभाग के अंतर्गत विद्यालय अध्यापक पदों पर नियुक्ति हेतु सुयोग्य भारतीय उम्मीदवारों से विहित पद। यहाँ पे भारतीय का मतलब क्या है, किसी भी राज्य के अभ्यर्थी इसमें हिस्सा ले सकते हैं।
यहाँ पर कुछ मुख्य मुख्य बातें हैं। ये परीक्षा फिर से कौन करा रहा है? बिहार लोक सेवा आयोग माने बीपीएससी के माध्यम से परीक्षा फिर से होने जा रही है। इसमें पहला पॉइंट क्या है कि शिक्षा विभाग के अंतर्गत प्राथमिक विद्यालय कक्षा एक से लेकर पांच तक, जैसे मध्य विद्यालय और कक्षा छह से लेकर आठ तक विद्यालय अध्यापक, नौ दस विशेष विद्यालय अध्यापक, नौ दस उच्च माध्यमिक विद्यालय कक्षा ग्यारह बारह। यहाँ पर एक तरह से विषयवार रिक्तियां जिलावार आरक्षण रोस्टर समिति की तरफ से प्रशासनिक विभाग द्वारा उपलब्ध कराने के बाद आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध हो जाएगा। माने ये कहा जा रहा है एक से लेकर पांच तक, छह से लेकर आठ तक, नौ दस ग्यारह बारह की जो विज्ञप्ति है अभी उस पूरी विज्ञापन का जिलेवार अभी रिक्तियां इकट्ठा नहीं हो पाई हैं, लेकिन जैसे इकट्ठा होती हैं वो आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध करा दिया जाएगा। इसलिए अभी पद संख्या क्लियर नहीं है, लेकिन हाँ आप भर्ती की तैयारी यहाँ से कर सकते हैं। और आप ये ध्यान रहे कि समय कम है, इसलिए कोशिश करिएगा कि खुद से पढ़ने का प्रयास करिएगा, क्लासेज लेने से बचिएगा और सेल्फ स्टडी पर फोकस करिएगा। नोट्स अगर आपको मिल जाए तो बेस्ट है। एनसीईआरटी एससीईआरटी को फिर से रिवीजन करिएगा, क्योंकि आपने पीछे देखा तो परीक्षाओं में केवल एनसीईआरटी एससीईआरटी का ही दौर रहा है और फिर से वही दौर आपके सामने है। एक एक मैराथन से आपने देखा होगा हमारे लगभग सभी प्रश्न आए हैं और आप एक बार उसे देख सकते हैं। मेरी निःशुल्क क्लासेज भी इस पे थी, लेकिन आप सेल्फ स्टडी पर फोकस करिएगा। वहीं पर यहाँ पे दिखा रहा है कि जो भी आ, परीक्षा कराने के लिए जहां जहां पदों का ब्यौरा हो रहा है, रिक्त पद निकल रहे हैं, उन सभी पर जैसे ही आएगा विज्ञप्ति उसकी अलग से जारी हो जाएगी। यहाँ पे देखिए अनुसूचित जाति जनजाति कल्याण विभाग के अंतर्गत एक से लेकर पांच तक के विद्यालय, कक्षा छह से दस तक के विद्यालय अध्यापक और कक्षा ग्यारह बारह तक के जो विषयवार कोटिवार रिक्ति होंगी वो उपलब्ध करा दी जाएंगी। अभ्यर्थियों की संख्या के अनुरूप परीक्षा का संचालन, देखिए अभ्यर्थियों की जो संख्या होगी उसके हिसाब से परीक्षा का जो आयोजन है दो या दो से अधिक चरणों में भी किया जा सकता है, एक या एक से अधिक चरण में भी परीक्षा आयोजन हो सकती है। ये बात परीक्षा में आवेदन वाले अभ्यर्थियों के हिसाब से ही होगा। इसमें है देख दूसरी मोटी मोटी बात यह है जो आपके सामने है, यहाँ पे कह रहा है कि इस परीक्षा में सीटेट और एसटेट, सीटेट पेपर फर्स्ट एक से लेकर पांच तक, पेपर सेकंड छह से लेकर आठ तक के भर्ती, सीटेट एसटेट केवल बीएड के अभ्यर्थियों के लिए है, STET paper first, STET paper second. Appearing अभ्यर्थी सम्मिलित नहीं किए जाएंगे। एकदम साफ स्पष्ट कर दिया गया विज्ञापन में पहले ही कि इसमें अपेयरिंग वाले अभ्यर्थी सम्मिलित नहीं होंगे, माने जो पास है वही खास है। तो ये आपके लिए सीटेट का तो परिणाम आ सकता है आवेदन का अंतिम तिथि तक, लेकिन एसटेट जो अभी तक नहीं उत्तीर्ण थे फिर से उनके लिए संकट के बादल है। आगे देखेंगे तो यहां तक मुख्य बातें समझ में आ गई कि पद का ब्यौरा जिलेवार और आरक्षणवार जैसे आएगा वेबसाइट पर अपलोड कर दी जाएगी। अपेयरिंग अभ्यर्थियों को मौका नहीं मिलेगा। परीक्षा एक से अधिक चरणों में आयोजित की जा सकती है अभ्यर्थियों की संख्या के आधार पर। आगे हम लोग देखते हैं कह रहा है कि शिक्षा विभाग तथा अनुसूचित जाति जनजाति कल्याण विभाग के अंतर्गत सभी विद्यालय अध्यापक पद अनिवार्य अर्हता क्या क्या है। अगर उसकी अर्हता की बात करें तो सबसे पहले देखेंगे पहला तो भारत का नागरिक हो, माने बिहार के अलावा किसी भी राज्य का अभ्यर्थी इस परीक्षा में आवेदन कर सकता है, यूं कहें हम आवेदन के पात्र होगा। ठीक है, तो ये तो आप सभी के लिए थोड़ा सा जानना जरूरी था, सभी के लिए जो लोग इस सेशन में या हमारे साथ देख रहे थे इस वीडियो को। भारत का नागरिक हो, विद्यालय पद के लिए राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद पर समय समय पर शैक्षिक परिषद जो योग्यता हो वो होना चाहिए। राज्य सरकार अथवा केंद्र सरकार द्वारा समय समय शिक्षा पात्रता परीक्षा में उत्तीर्ण हो। राज्य सरकार का मतलब यहाँ पर क्या होगा, देखिए राज्य सरकार का मतलब हो जाएगा यहाँ पर बीटेट, और केंद्र सरकार के लिए क्या हो जाएगा सीटेट। तो वही ऊपर मैंने जैसा कि बताया अभ्यर्थी बीटेट या सीटेट पास होना अनिवार्य है। फिर आगे कह रहा है कि शिक्षा विभाग अनुसूचित जाति जनजाति कल्याण विभाग के विद्यालय अध्यापक एक से लेकर पांच के लिए सीटेट पेपर फर्स्ट या बीटेट पेपर फर्स्ट, ऊपर मैंने इसको बता दिया। पेपर फर्स्ट मैंने एक से लेकर पांच तक के लिए, छह से लेकर आठ तक के लिए सीटेट पेपर सेकंड या बीटेट पेपर सेकंड पास होना अनिवार्य है। वहीं छह से लेकर दस तक अध्यापक छह से दस अनुसूचित जाति जनजाति नौ दस के लिए स्टेट पेपर, नौ और दस के अभ्यर्थियों के लिए स्टेट पेपर फर्स्ट, ग्यारह बारह के अभ्यर्थियों के लिए स्टेट पेपर सेकंड पास होना अनिवार्य है, क्योंकि कहा गया है कि अपेयरिंग अभ्यर्थी इसमें अप्लाई नहीं कर पाएंगे। बाकी चीजें यहाँ पर दिया गया है कि वर्ष दो हज़ार बारह से पूर्व नियुक्ति, अच्छा ये उनके लिए है। शिक्षा विभाग के ज्ञापन दिनांक इतना के आलोक में स्पष्ट किया जाता है कि सीटेट अभ्यर्थियों के लिए बीटेट दो हज़ार सत्रह के लिए लागू सामान्य कोटि के अभ्यर्थियों के लिए साठ प्रतिशत, पिछड़ा वर्ग अत्यंत पिछड़ा वर्ग के सामान्य कोटि की महिला उम्मीदवार को पचपन परसेंट, माने सामान्य महिला के लिए भी पचपन परसेंट है, माने बयासी नंबर प्लस अगर है तो फॉर्म भर सकती है और उन्हें नियुक्ति पत्र भी मिलेगा। उम्मीदवारों को न्यूनतम पचास परसेंट अंकों पर उत्तीर्ण माना जाएगा। चलिए, और उसके लिए कौन अनुसूचित जाति जनजाति निःशक्त कोटि के उम्मीदवारों को पचास परसेंट अंक के आधार पर उत्तीर्ण माना जाएगा। आगे क्या है एक और, अब हम एक से लेकर पांच तक की तरफ चलते हैं। एक से लेकर पांच तक में मूल क्या है, मैं वही मूल आपको एकदम बताना चाहूंगा, बहुत ज्यादा टाइम आपका कीमती है। एक से लेकर पांच तक के लिए सबसे जो अहम, सबसे जो मूल है वो यही है कि वह डीएलएड हो या बीटीसी हो, ठीक, और उसके बाद सीटेट पेपर फर्स्ट पास होना चाहिए। पास का मतलब पुरुष के लिए 90 प्लस, महिला बयासी प्लस पर भी आवेदन कर सकती हैं। फिलहाल 90 प्लस है तो बेस्ट है, नहीं है तो आप रिस्क ले सकते हैं, वैसे आपकी मर्जी। जो विज्ञप्ति में था वही मैंने आपको बताने का प्रयास किया। बाकी ये चीजें कॉमन है जो आप अभी देखते आ रहे हैं, ठीक। बाकी इसको आप स्क्रीनशॉट कर सकते हैं। वैसे एक से लेकर पांच तक के लिए अलग वीडियो, छह से लेकर आठ तक के अलग, नौ दस अलग, ग्यारह बारह के सेपरेट सेपरेट वीडियो में बना दूंगा ताकि किसी को कहीं भी समस्याओं का सामना ना करना पड़े।
यहाँ पर एक बार आप देख सकते हैं, जहां से अगर कोई समस्या हो तो आप पूछ सकते हैं। एक से लेकर पांच के लिए बांग्ला शिक्षक के पदों पर इंटर में पचास परसेंट अंकों का बांग्ला अथवा किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से बांग्ला में स्नातक की मान्य होगी। किसी सोसाइटी अथवा ट्रस्ट के आधार पर शैक्षिक संस्थान पद विशेष, अच्छा ये भी हो गया। अब यहाँ पर देखिए छह से लेकर आठ तक एक चीज देखिए, शिक्षा विभाग बिहार के पत्रांक दो हजार बाईस तेईस माने दो हजार दो सौ तेईस के दिनांक सात बारह तेईस के आलोक में NIOS द्वारा प्रदत्त अठारह महीने के डीएलएड उपाधि मान्य नहीं है। माने इसमें NIOS डीएलएड जो है मान्य नहीं है। ये सबसे बड़ा है क्योंकि कई लोगों ने पूछा कि सर क्या NIOS डीएलएड मान्य है, तो जान लीजिएगा यहाँ पर NIOS डीएलएड मान्य नहीं है। ठीक, अब हम बढ़ते हैं, ऊपर ही मैंने स्पष्ट बता दिया था छह से लेकर आठ तक। तो छह से लेकर आठ तक में क्या क्या होती है। छह से लेकर आठ तक के लिए इसमें बीटीसी वाले, डीएलएड के अभ्यर्थी और साथ ही साथ बीएड के अभ्यर्थी भी इस परीक्षा में आवेदन कर सकते हैं। लेकिन शर्त यह है इन्हें टेट पेपर सेकेंड माने टेट पेपर टू पास होना अनिवार्य है, तभी वो इसमें आवेदन कर पाएंगे, ठीक, अन्यथा आवेदन नहीं कर पाएंगे। इसमें गणित एवं विज्ञान के लिए, इसमें गणित विज्ञान के जो अभ्यर्थी होंगे उन्हें सीटेट गणित विज्ञान का पास होना अनिवार्य, उनका विषय कॉम्बिनेशन क्या होगा मैं आगे भी बता दूंगा। इसमें है सामाजिक विज्ञान एसएसटी के लिए, उन्हें एसएसटी से सीटेट पास होना होगा, अनिवार्य है। और बाकी विषय कॉम्बिनेशन क्या होगा मैं आगे बता दूंगा आपको। भाषा विद्यालय अध्यापक के लिए भाषा में हिंदी है, अंग्रेजी है, उर्दू है, बांग्ला है, और अभी देखते हैं किन किन भाषाओं को रखा गया है। माने छह से लेकर आठ तक के लिए तीन प्रकार के पदों पर भर्ती होने जा रही है, और तीन प्रकार के पद जो आपके सामने स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहे हैं, एकदम स्पष्ट आपके सामने है। ठीक, इसमें भी कई चीजें हैं जैसा कि ऊपर मैंने एकदम बता दिया। अब कम से कम पचास परसेंट अंकों से स्नातक स्नातकोत्तर के साथ बीएड होना चाहिए, फिर पैंतालीस परसेंट अंकों के साथ एक वर्षीय स्नातक बीएड हो, जो मतलब यहाँ पे कई चीजें लेकिन एकदम स्पष्ट जो मूल है वो बता दिया। फिर भी इसके जो छोटी छोटी टॉपिक है उसकी मैं अलग वीडियो बना दूंगा अगर आप कमेंट करेंगे इन पर भी, क्योंकि मैं मोटी मोटी बातें बताना चाहता हूं ताकि आपका समय भी बचा रहे। इसको देख लीजिएगा, पुराने की तरह ये भी है। देखिए यहाँ पे कुछ चीजें हैं जैसे बीएससी बायोटेक्नोलॉजी अथवा बीएससी इलेक्ट्रॉनिक तथा बीएड, तो इस पर भी मैं बात कर लूंगा क्योंकि यहाँ पे कई बार लोगों के साथ समस्या होती है कि सर मुझे क्या करना चाहिए, मेरा विषय इस तरह से है, तो एक एक करके मैं उस पर भी आपको लेकर चलना हूँ। अब देखिए यहाँ पर अगर मैं भाषा की बात करूं तो यहाँ भाषा को भी लेकर देखिए वर्ग छह से आठ के लिए भाषा के लिए।
जो अनुषांगिक जो होता है, सब डायरी जो है सब्सिडारी के रूप में संबंधित भाषा के विषय पठित होने चाहिए। संस्कृत भाषा शिक्षा के लिए संस्कृत में स्नातक, शास्त्रिक उपाधि, उर्दू शिक्षा के लिए आलिम उपाधि अथवा उर्दू में स्नातक होना चाहिए। अब हम बढ़ते हैं, ये तीसरा पॉइंट जो आपके लिए जानना जरूरी है, इंपॉर्टेंट है, इसके लिए बार बार लोग कॉल या मैसेज भी करते हैं। यहाँ पर हम देखेंगे छह से लेकर आठ के सामाजिक विज्ञान विषय के विद्यालय अध्यापक के लिए स्नातक स्तर पर इतिहास, भूगोल, राजनीति शास्त्र, दर्शन शास्त्र, अर्थशास्त्र, वाणिज्य, मनोविज्ञान, समाजशास्त्र, गृह विज्ञान में से कोई दो विषय स्नातक स्तर पर पठित हो। माने जितना भी दिया गया है इनमें से कोई दो विषय अगर आप पढ़े हैं ग्रेजुएशन में तभी आप एसएसटी का चयन कर सकते हैं। तभी क्या कर सकते हैं आप, एसएसटी का चयन कर सकते हैं। इसमें एक बड़ी बात यह है कि कुछ लोगों का कहना यही है कि जिन विषय से मैंने स्नातक किया है क्या मैं केवल उन्हीं विषय से परीक्षा दे सकता हूं? ऐसा नहीं है। परीक्षा का चार पैटर्न होगा एसएसटी का, जिसमें इतिहास, भूगोल, संविधान और नागरिक शास्त्र होगा। इनमें से किसी दो को चुनना अनिवार्य है, जिसमें इतिहास, भूगोल आपके लिए कंपलसरी है, किसी उसमें से कोई एक लेना अनिवार्य है, चाहे उस विषय को आप ग्रेजुएशन में पढ़े रहें या ना पढ़े रहें। सपोज दैट एग्जाम्पल हम लेते हैं, जैसे किसी अभ्यर्थी ने दर्शन शास्त्र और समाजशास्त्र पढ़ रखा है तो वो भूगोल के साथ इतिहास भी ले सकता है, या वो भूगोल के साथ नागरिक शास्त्र ले सकता है, या वो भूगोल के साथ अर्थशास्त्र ले सकता है, या इतिहास के साथ भूगोल ले सकता है, इतिहास के साथ नागरिक शास्त्र ले सकता है, इतिहास के साथ अर्थशास्त्र ले सकता है। तो यहाँ पर आगे बात एकदम स्पष्ट हो जाएगी, लेकिन यहाँ पर ये जान लीजिएगा क्योंकि कुछ लोग इस बात के लिए गुमराह है, इसमें से जो विषय पढ़े हैं वही आप परीक्षा में ले सकते हैं, ऐसा नहीं है। विषय वर्ग जो है उस वर्ग के हिसाब से अपने विषय का चयन कर सकते हैं। बाकी आगे मैं स्पष्ट रूप से एक एक वीडियो को छोटा छोटा कट करके आराम से मैं समझा दूंगा ताकि आपका जो कॉन्सेप्ट है वो पूरी तरह से क्लियर रहे। वर्ग छह से आठ के गणित तो विज्ञान विषय के लिए ध्यान दीजिएगा, एसएसटी के लिए मैंने बता दिया। अब गणित विज्ञान के लिए देख लीजिएगा। गणित विज्ञान के लिए क्या स्नातक स्तर पर गणित, सांख्यिकी, भौतिकी माने स्टैटिक हो, मैथ हो, स्टैटिक हो, भौतिकी, रसायन, जीव विज्ञान, वनस्पति विज्ञान अथवा जंतु विज्ञान, इसमें से कोई दो विषय अगर आप पढ़े हैं जितना ये दिया गया है तो आप गणित विज्ञान में शिक्षक बनने के लिए योग्य हैं अगर आप बीएड बीटीसी के साथ सीटेट पेपर टू या बीटेट पेपर टू पास हैं। तो यहाँ तक आप लोगों को समझ में आ गया हो तो ये चीजें आप लोग समझ लीजिए, ये चीजें जान लीजिएगा, ठीक। तो यहाँ तक का कॉन्सेप्ट मुझे लगता है आपका क्लियर हो चुका होगा। फिर इससे आप एक लाइन आपके लिए रखा गया है कि चलिए, शिक्षा विभाग बिहार मतलब यहाँ पर NIOS deled मान्य नहीं होगा। यहाँ पर क्या होगा, NIOS deled मान्य नहीं होगा। अब छह से लेकर आठ तक के लिए जो चीजें ऊपर है वो बिहार के अभ्यर्थियों के लिए यहाँ पर वेटेज है। अब हम बढ़ते हैं नौ दस की तरफ। अब यहाँ नौ दस वालों में क्या क्या चीजें हैं देखिए, कक्षा छह से लेकर आठ तक के लिए तो आपने देख लिया। अब हम लोग को जो देखना था नौ दस तथा कक्षा छह से लेकर दस तक अनुसूचित जाति जनजाति कल्याण विभाग के विद्यालय अध्यापक के लिए आवश्यक शैक्षिक प्रशिक्षण। तो मैं एक लाइन में पहले समझा दूं आपको, यहाँ पर इस परीक्षा के लिए आपके पास बीएड की डिग्री होनी जरूरी है। इस बीएड के साथ साथ आपको state paper, state, state paper first pass होना अनिवार्य है। स्टेट पेपर फर्स्ट क्या है, पास होना आपको अनिवार्य है, तभी आप दे पाएंगे। अपेयरिंग वाले इसमें हिस्सा नहीं ले पाएंगे किसी भी, क्योंकि ऊपर मैंने आपको बता दिया। ठीक, तो बीएड है और ये स्टेट पेपर फर्स्ट है। अब ये सवाल उठता है कि जो ये नौ दस में क्या बीटीसी के अभ्यर्थी, क्या डीएलएड के अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं? जी नहीं, बीटीसी डीएलएड के अभ्यर्थी इसमें आवेदन नहीं कर सकते। इसमें केवल बीएड के अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं, वो भी जो स्टेट पेपर फर्स्ट पास। बाकी मापदंड जो यहाँ पे देख लीजिएगा, इसकी भी हम अलग से सेपरेट वीडियो आपके लिए बना देंगे। अब यहाँ पर क्या है, वही चीज जो मैंने ऊपर बताया है। चलिए, इसमें संगीत के लिए भी कह रहा है, संगीत विषय के लिए नौ दस कक्षा छह से लेकर दस तक अनुसूचित जनजाति के विद्यालय अध्यापक के लिए शैक्षिक प्रशैक्षिक योग्यता, तो एक बार योग्यता भी देख लीजिए, ललित कला को लेकर है, नृत्य है, विशेष विद्यालय के लिए है। चलिए, अब यहाँ पर हम लोग देखते हैं गणित, विज्ञान और सामाजिक विज्ञान। चलिए, सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि नौ दस, जो नौ दस के लिए हम बात कर रहे हैं, इसमें गणित के लिए आपके पास क्या क्या योग्यता होनी चाहिए। अगर आप चाह रहे हैं कि नौ दस के विद्यालयों में गणित विषय के अध्यापक अध्यापिका बनना है आपको, उसकी क्या योग्यता है वो भी यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पर क्या है कि स्नातक स्तर पर गणित के साथ, गणित अनिवार्य है, गणित के साथ भौतिकी, फिजिक्स हो, इलेक्ट्रॉनिक्स हो, कंप्यूटर साइंस हो, रसायन विज्ञान हो, सांख्यिकी के विषय में कोई दो विषय स्नातक स्तर पठित हो अथवा इंजीनियरिंग से स्नातक जिसमें गणित की विशेषज्ञता हो। अगर कोई बीटेक है तो उसमें गणित की विशेषज्ञता होनी जरूरी है, या गणित के साथ माने गणित एक हो जाएगा, इसके अलावा आप इनमें से कोई दो विषय अगर आपके हैं, मतलब ऊपर जो भी दो विषय हैं अगर इसमें कोई है तो आप गणित के लिए नौ दस के लिए आवेदन कर सकते हैं। अगला क्या है, कंप्यूटर साइंस में बीसीए की योग्यता को सम्मिलित माना जाएगा। माने कंप्यूटर साइंस में अगर किसी अभ्यर्थी ने बीसीए किया हुआ है तो बीसीए का अभ्यर्थी जो है वो गणित से टीचर बनने के लिए एलिजिबल होगा। तो ये कॉन्सेप्ट मतलब बीसीए वालों के लिए भी कहीं ना कहीं गुड न्यूज स्पष्ट रूप से दे दिया गया। अब विज्ञान में शिक्षक बनने के लिए जंतु विज्ञान, प्राणी विज्ञान, वनस्पति विज्ञान, रसायन शास्त्र विषय में से अथवा इंजीनियरिंग में स्नातक विज्ञान की विशेषज्ञता हो, इनमें से कोई दो विषय आपका पढ़ा होना जरूरी है, तो आप विज्ञान से शिक्षक बन पाएंगे या एग्जाम में सम्मिलित हो पाएंगे। इक्कीस छह दो हजार तेईस के आलोक में जंतु विज्ञान, वनस्पति विज्ञान, रसायन विज्ञान अथवा बायोटेक्नोलॉजी, माइक्रोबायोलॉजी को भी सम्मिलित किया जाता है। तो यहाँ भी देख लीजिएगा, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हर एक लाइन आपके लिए महत्वपूर्ण है, क्योंकि आपकी डिग्री संबंधित है, क्योंकि यही योग्यता ऐसी जिससे स्पष्ट हो पाएगा आप परीक्षा में बैठ पाएंगे या नहीं। सामाजिक विज्ञान को लेकर हम बात करते हैं। सामाजिक विज्ञान जो विषय है, स्नातक स्तर पर सहायक विषय प्रतिष्ठा विषय के अंतर्गत इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र, राजनीति शास्त्र में से किसी दो विषय में उत्तीर्ण हो, जिसमें अनिवार्य रूप एक विषय इतिहास, एक विषय भूगोल हो। माने स्नातक स्तर पर सहायक विषय प्रतिष्ठा विषय के अंतर्गत इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र, राजनीति किसी दो विषय में उत्तीर्ण हो, जिसमें अनिवार्य रूप से एक विषय इतिहास या भूगोल हो। और सामाजिक विज्ञान विषय के विद्यालय अध्यापक के पदों पर नियुक्ति है तो अभ्यर्थी इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र और राजनीति शास्त्र किसी दो विषय जिसमें से एक विषय इतिहास या एक विषय भूगोल अनिवार्य का चयन सामाजिक विज्ञान विषय की परीक्षा में कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर स्नातक स्तर पर सहायक विषय के रूप में, माने आपने अगर स्नातक किया है उसमें से इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र, राजनीति शास्त्र में से किसी दो में उत्तीर्ण हो जिसमें अनिवार्य रूप से एक विषय इतिहास या भूगोल, माने अगर आप एक विषय इतिहास या भूगोल पढ़े हैं, ठीक इन दो विषयों में से, इनमें दो विषय आपका होना चाहिए और उसमें इतिहास और भूगोल आप पढ़े होने से कोई एक, तो आप एसएसटी के लिए एलिजिबल हैं। और एसएसटी की एलिजिबिलिटी के साथ साथ एक और बड़ी बात आपके लिए है जो आपको जानना, पहचानना और समझना जरूरी है कि आप परीक्षा के विषय को अपने हिसाब से चुन सकते हैं, जिसमें से इतिहास भूगोल में से कोई एक आपको चुनना अनिवार्य है। आगे हम बात करते हैं भाषा के संबंध में है। माध्यमिक विद्यालय अध्यापक के यहाँ पर के ऑनर्स है या अनुषांगिक है, तो ये भी आपके लिए जानना जरूरी था कि यहाँ पर क्या-क्या चीजें हैं। ऊपर से जो भी चाहे स्क्रीनशॉट आप कर सकते हैं। अब हम ग्यारह बारह के लिए देख रहे हैं, ग्यारह और बारह, इसके लिए अभ्यर्थी बीएड होना चाहिए, साथ में स्टेट पेपर टू पास होना अनिवार्य है, अपेयरिंग मान्य नहीं। अब यहां पर हम लोग देख लेते हैं आपके सामने ये विषय है, physics, chemistry, economy, commerce, botany, zoology, math, और उसका ये ग्रेड है कि ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन स्तर पर, सॉरी पोस्ट पीजी स्तर पर आपको ये विषय पठित होने चाहिए जो यहाँ पर आपको डिस्प्ले पर दिख रहे हैं। इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। तो यहाँ पर देखिए कई सारी चीजें हैं और इनको भी हम अलग-अलग विषय के रूप में, मतलब कक्षा नौ, दस, ग्यारह, बारह अलग-अलग हम पूरी वीडियो बनाकर आपको उपलब्ध करा देंगे ताकि किसी के मन में कोई संशय ना रहे। और एक बड़ी बात यह है, मैं आपको एकदम स्पष्ट और बता दूं, जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, आपने देखा है कि बिना एनसीईआरटी का आप सफल नहीं हो पाएंगे। एनसीईआरटी एससीईआरटी को फोकस करिए, आगे सिलेबस पे जब डिस्कस करेंगे तो वहां पे भी मैं आपको पूरा कंप्लीटली बताने का प्रयास करूंगा। उसके लिए आप लोग, आप चाहते हैं अगर एनसीईआरटी नोट्स के लिए तो इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप कर कर आप सभी लोग जानकारी ले सकते हैं। यहाँ पर सभी एनसीईआरटी और एससीईआरटी के नोट्स छह से लेकर बारह तक हिंदी अंग्रेजी दोनों मीडियम में उपलब्ध है। और आप चाहें तो E-Learning With Durgesh ऐप भी प्ले स्टोर से डाउनलोड करके सारे नोट्स पढ़ सकते हैं। और कंप्लीट bpsc 3.0 के कंप्लीट नोट्स उपलब्ध हैं, वो चाहते हैं तो आप पढ़ सकते हैं एक से पाँच, छह से आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह सभी के लिए। आइए हम यहाँ पर तथ्यों को लेकर और आगे बढ़ते हैं। सभी पदों के लिए न्यूनतम अधिकतम उम्र सीमा कटाफ तिथि एक आठ दो हजार तेईस होगी। कब होगी? एक आठ दो हजार तेईस ही होगी। कक्षा एक से लेकर पांच तक और छह से लेकर आठ तक कटाफ तिथि एक आठ तेईस को अभ्यर्थी न्यूनतम आयु अट्ठारह वर्ष। शिक्षा विभाग के माध्यमिक कक्षा नौ दस और के लिए चलिए अब यहाँ देखते हैं इक्कीस वर्ष, माने नौ दस ग्यारह बारह के लिए इक्कीस वर्ष होना अनिवार्य न्यूनतम, और एक से लेकर पांच तक के लिए अठारह वर्ष न्यूनतम आयु अनिवार्य। उपरोक्त सभी पदों के लिए अधिकतम आयु अनारक्षित पुरुष सैंतीस वर्ष, पिछड़ा वर्ग अत्यंत पिछड़ा वर्ग और पुरुष एवं महिला अनारक्षित महिला चालीस वर्ष। तो यहाँ पर उम्र सीमा की बात करें, अगर अदर स्टेट के पुरुष या महिला है तो उनकी उम्र सीमा यहाँ पर सैंतीस वर्ष रखी गई है। ठीक, अब यहाँ पर परंतु के साथ कुछ और चीजें हैं, किनको किनको यहाँ पे छूट मिल रही है उसका जिक्र आपको यहाँ पर किया गया है, आप इसे देख सकते हैं। अच्छा, एक और बड़ी बात है कि क्या इस परीक्षा को तीन अटेम्प्ट की बात किया गया था कि एक अभ्यर्थी तीन अटेम्प्ट ही परीक्षा दे सकता है, तो क्या ये तीसरी अटेम्प्ट के बाद मान्य नहीं होगा? तो अभी तक BPSC phase first, second, third तीन मौके दिए गए थे, अभी तक फिलहाल आप तीनों मौके में सम्मिलित हो सकते हैं। इसके बाद ये देखना है कि क्या चौथे मौके में क्या सरकार आपके लिए संशोधन कर कर चौथा, चौथे मौके में भी आपको ऑप्शन देती है या केवल तीन मौके देती है, ये भी आगे जानना, पढ़ना, समझना बाकी है।
देखिए यहाँ पर दिया गया सामान्य प्रशासन विभाग के संकल्प विज्ञान इतने दिनांक में बिहार सरकार ने सरकारी सेवकों को सेवा में आने के उपरांत उनकी सेवा पूरी अवधि के बिहार अधिकतम कुल पांच अवसर की अनुमन्य होंगे, ठीक है, और पांच अवसर गणना संकल्प निर्गत होने की तिथि के बाद से प्रारंभ होगी। ठीक, चलिए अब यहाँ पर प्रमाण पत्र को लेकर अब यहाँ पर सिलेबस है। सिलेबस में ओवरऑल एक बार मैं इसे बताना चाहूंगा, शायद आपको समझ में आ जाए। अब इसके पहले जिन्होंने अगर बीपीएससी का पेपर दिया है तो सिलेबस उसमें कोई परिवर्तन नहीं किया गया, वही सिलेबस है। एनसीईआरटी एससीईआरटी को फोकस किया गया है। अगर एक से लेकर पांच तक की मैं बात करूं, 150 प्रश्न 150 मिनट में होंगे, जिसमें से सबसे पहला 30 प्रश्न जो होगा भाषा का, जिसमें पास होना अनिवार्य है। 30 में से आपको 9 अंक लाने हैं मिनिमम। दूसरा जो सेक्शन होगा 40 नंबर का, जीएस जी के विविध बिहार होगा, जो आपकी परीक्षा के लिए काफी महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है। 80 नंबर आपका विषय होगा। अगर एक से लेकर पांच तक की बात करो तो ईवीएस होगा। ईवीएस का पूरा सेशन है जिसमें ज्योग्राफी, इकोनॉमी, पॉलिटी, हिस्ट्री, सामान्य साइंस भी है। तो ये एनसीईआरटी और एससीईआरटी के अकॉर्डिंग है, जहां पे इसके बारे में यहाँ पे दिया गया है। और ये जो पूरा सिलेबस है, ये जो पूरा पाठ्यक्रम है, आप सभी के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, जानना जरूरी है। यहाँ से 80 प्रश्न आएंगे, 40 और ये 80, 120 नंबर ही है जो आपके परीक्षा में सफलता सफलता को आगे लेकर चलने का प्रयास करेंगे। लेकिन भाषा की भी अपनी एक महत्वपूर्ण भूमिका होती है। यहाँ पे देखिए इसका जिक्र किया गया है। अब हम दूसरी की बात करें, कक्षा छह से लेकर आठ तक की अगर हम बात करें, आठ तक में भी ये देख लीजिएगा, तीस प्रश्न पहले जो भाषा का, इसमें केवल क्वालिफाई होना है, लेकिन ये चालीस नंबर ये आपका जीएस जीके है, और ये अस्सी नंबर अगर आप मैथ साइंस है तो मैथ साइंस होगा, एस एस टी तो एस एस टी हो जाएगा, भाषा तो भाषा होंगे। आपका जो प्रभावित मेरिट करेगा वो एक सौ बीस है, ठीक। निगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी, नकारात्मक अंक नहीं रहेगा, यह भी आप जानते रहिएगा। यह भी एनसीईआरटी एससीईआरटी के आधार पर ही होगा पूरा जो सिलेबस है। इसकी भी हम अलग से सेपरेट वीडियो बना देंगे, किस तरह से छह से आठ सामाजिक विज्ञान चयन करने वाले अभ्यर्थी को सेक्शन एक में इतिहास विषय का चयन करते हैं तो सेक्शन दो में भूगोल, अर्थशास्त्र, राजस्थान में से मतलब राजनीति शास्त्र में किसी एक का चयन करना होगा। अगर सेक्शन फर्स्ट में भूगोल विषय का चयन करते हैं तो सेकंड में अर्थशास्त्र, राजनीति शास्त्र विषय में से किसी एक विषय का चयन करना होगा। मतलब अगर भूगोल चयन करते हैं तो उनके पास इतिहास का ऑप्शन नहीं रहेगा, यहाँ पे यह दिखा रहा है। लेकिन अगर सेक्शन फर्स्ट में इतिहास ले लेते हैं तो आपको भूगोल चुनने का मौका मिल सकता है। मान इतिहास भूगोल दोनों चुन सकते हैं, लेकिन अगर पहले इतिहास चुन लेंगे तभी भूगोल चुनने का मौका मिलेगा। अगर पहले भूगोल चुन लेते हैं तो आपको भूगोल साथ अर्थशास्त्र राजनीति शास्त्र चुनने को मौका मिलेगा। तो इसके बारे में आप एक अलग वीडियो बना दूंगा और पूरा जो पेपर है वो एनसीईआरटी और एससीईआरटी पैटर्न पर होगा, इसलिए मैं बार बार कहूंगा E-Learning With Durgesh notes आपके लिए इस मामले के लिए, इस परीक्षा के लिए बेस्ट और बेहतर होंगे।
सेम प्रक्रिया आपके यहाँ, अगर हम नौ दस की बात करें, नौ दस में भी तीस प्रश्न भाषा से हैं जो क्वालिफाई करना है, चालीस प्रश्न जीएस के होंगे और अस्सी परसेंट आपके अस्सी प्रश्न विषय से होंगे, तो एक सौ बीस प्रश्न से आपको मेरिट बनानी है। ये भी आपके लिए एस सी के लिए महत्वपूर्ण है। यहाँ पर भी विषय का चयन करने के लिए हम इसके लिए अलग से सेपरेट वीडियो बना देंगे, कैसे विषय का चयन करना है और कॉम्बिनेशन सब्जेक्ट इसका क्या होगा, ताकि किसी भी अभ्यर्थी को इसमें कोई दिक्कत, कोई संशय, कोई समस्या ना आने पाए। ठीक, कोई डाउट नहीं है ना? चलिए, सभी विद्यालय के लिए ली जाने वाली लिखित परीक्षा वस्तुनिष्ठ होगी, बहुविकल्पी होगी, एमसीक्यू होगी, ऑब्जेक्टिव होगी और प्रत्येक गलत उत्तर ऋणात्मक अंक नहीं होगा। मैंने पहले मैंने बता दिया, यहाँ पर नेगेटिव अंक नहीं होगा, तो ये भी आप जानते रहिएगा। यहाँ पर अंक जो मिनिमम कट ऑफ है वो भी दिया गया है, क्योंकि उससे कम कट ऑफ पर आपका सिलेक्शन नहीं होगा, इसलिए ये भी आपके लिए महत्वपूर्ण है, ये भी जानना जरूरी है। ठीक है, तो आप इसे देख सकते हैं। और परीक्षा प्रकाशन पश्चात पूरा परीक्षा फल प्रकाशित नहीं किया जाएगा, ये भी स्पष्ट कर दिया गया है। कई बार इसको बाद में स्पष्ट कहते हैं, यहाँ इसमें साक्षात्कार नहीं होगा, माने इंटरव्यू नहीं होगा। ठीक, और बाकी जो चीजें हैं वो एक एक करके बता दी जाएगी, कैसे मेरिट बननी है इस पर बताया गया है। वैसे हम कोशिश करेंगे कि एक एक करके बताएं। परीक्षा जो होगी ऑफलाइन मोड में होगी। ठीक, आरक्षण का दावा करने के लिए आ, महिला अभ्यर्थी पिता पक्ष और पुरुष भी पिता पक्ष, मतलब दोनों का पिता पक्ष के ही जाति प्रमाण पत्र बनता है। ठीक, और चाहे दिव्यांग हो चाहे कोई अभ्यर्थी अदर स्टेट में जाने के बाद सभी सामान्य हो जाते हैं। और उसके बाद मैं इसकी एक सेपरेट वीडियो अलग अलग बना दूंगा, ताकि जैसे देखिए बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिनको आ, समझ में नहीं आ रहा होगा, तो ओवरऑल आप लोगों को पूरा जो कॉन्सेप्ट है, देखिए यहाँ पर एक चीज और आपके लिए है, यहाँ पर आवेदन करने की जो तिथि है, तो यहाँ लिखिए दस तारीख से लेकर तेईस तारीख तक आवेदन करने और भुगतान करने की तिथि है। पच्चीस तारीख तक विलंब शुल्क के साथ आप जमा कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि जो दस तारीख से शुरू हो जाएगी, आप दस तारीख से आवेदन कर पाएंगे। ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि जो है पच्चीस दो दो हजार चौबीस है। ठीक, जो विलंब शुल्क के साथ कर सकते हैं। चलिए, बाकी कैसे फॉर्म भरना है उसके लिए भी यहाँ पर दिया गया है और मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा। ये पूरी जो पीडीएफ है वो E-Learning With Durgesh के टेलीग्राम पर है और टेलीग्राम पर जुड़े रहेंगे तो प्रायः क्या होगा कि जो भी सूचना होगी वो आपको E-Learning With Durgesh के माध्यम से मिलती। महत्वपूर्ण निर्देश जो है, ठीक, यहाँ पर मैं अलग से वीडियो बना दूंगा कि यहाँ पर क्या क्या महत्वपूर्ण निर्देश है आपके लिए। वैसे जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं वो लोग टेलीग्राम पर जरूर जुड़ जाएंगे, दुर्गेश सर सर्च करके E-Learning With Durgesh पर जो महत्वपूर्ण चीजें थी मैंने बता दी। इसके अलावा हम इसके छोटे छोटे टॉपिक है जो आपके प्रश्न आएंगे उस पर भी मैं अलग अलग वीडियो बनाकर इस पर उपलब्ध करा दूंगा। इसके अलावा एक और यूट्यूब चैनल है super TET with study with Durgesh sir, उस चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा। कुछ क्लासेज आपकी, कुछ सूचनाएं जो है उस चैनल के माध्यम से भी आपको मिलती रहेंगी। फिलहाल उम्मीद करते हैं यहाँ तक का जो प्रश्न था आपके जो बहुत सारे डाउट थे वो क्लियर हो चुके होंगे। फिर भी अगर आपके मन में कोई डाउट हो तो पूछ सकते हैं, टेलीग्राम को ज्वाइन करिएगा। अगर आप चाहते हैं व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना तो E-Learning With Durgesh ऑफिस का व्हाट्सएप नंबर है, उस पर अपना नाम और जिला लिखकर भेज देंगे तो आपको सारी जानकारी मिल जाएगी।
देखिए इस पर कॉल वगैरह नहीं लगेगा और जो नोट्स के लिए नंबर है उस पर नोट्स से संबंधित जानकारी मिलेगी। कुछ लोग उस पर अपने सवाल पूछते हैं, कोई अगर आपका व्यक्तिगत सवाल है तो इस पर कमेंट करेगा, उस पर मैं वीडियो बना दूंगा या टीम E-Learning With Durgesh का क्या करेगी उस पर आपको कमेंट करके जवाब दे देगी। तो नोट संबंधी जो भी जानकारी चाहिए इस नंबर पर आप व्हाट्सएप करके जानकारी ले सकते हैं। यहाँ पे केवल नोट संबंधी जानकारी मिलेगी। एनसीईआरटी के सभी नोट्स छह से लेकर बारह तक हिंदी अंग्रेजी दोनों मीडियम में उपलब्ध है, जो परीक्षा के लिए आपके साथ अहम और इंपॉर्टेंट हो सकती है। तो जो भी साथ इस वीडियो को देख रहे हैं, पढ़ रहे हैं, उस वीडियो को शेयर करें, लाइक नहीं किया तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएं। कहीं से भी पढ़ लीजिए, लेकिन आपको सिलेक्शन जब लेना है तो आपको ये पता होना चाहिए। अब आपको सेल्फ स्टडी करनी है, आपका समय कम है कि परीक्षा मार्च में होनी है, इसलिए आप अपना बेस्ट और बेहतर देते रहिए। यकीन मानिए सिलेक्शन आपका होना है, इस बार यह लड़ाई आपके पक्ष में होगी। इसलिए आप सभी को ढेर सारा ढेर सारी शुभकामनाएं और बेस्ट ऑफ लक। वीडियो को शेयर करिए, कोई भी सवाल कोई प्रश्न हो इस वीडियो में कमेंट करिए, कमेंट के माध्यम से आपके सवाल ले लेंगे। और E-Learning With Durgesh Instagram को भी आप फॉलो कर सकते हैं। बस ध्यान रहे इस नंबरों पर सवाल मत पूछिए क्योंकि ये नोट संबंधित ऑफिस के नंबर है। मेरी क्लासें निःशुल्क आपके लिए देश हित में राष्ट्र हित में रहेंगी, आगे भी हमारी क्लासेज आपके लिए जारी रहेंगी। थैंक यू आप सभी का, बाय बाय। हाँ, सेल्फ स्टडी पर फोकस करिए क्योंकि सेल्फ स्टडी आपके लिए सबसे बेस्ट स्टडी मानी जाती है और पढ़ना खुद है, आप जानते हैं, आप कोचिंग का नहीं, अब सेल्फ स्टडी का जमाना रह गया और आपके लिए बेहतर नोट्स, ठीक है, इन दोनों के माध्यम से आप अपने सिलेक्शन के करीब पहुंच सकते हैं।